हलो गाईस, चलिए गाईस, हम आज आपको दिखाते हैं सिंग कोपलिंग सिंग कोपलिंग दिखाने से पहले हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और घंटी को किलिक कर दें चलिए देखते हैं सिंग कोपलिंग देखिए यह नया मोडल का सिंग कोपलिंग हैं देख सकते हैं आप अच्छी व। ये स्इंग कोपलिंग में क्या खुबी हैस भी हम आपको दिखाएंगें एक दिखाएंगें सब्सुरों कि का थे यह कि देखते हैं किनारे किनारे पूरा वासल दिया हुआ इसके देख सकते हैं और यह सिंकॉपलिंग में वाल्टी जैसे अंदर में दिया हुआ है यह आपका वाल्टी इसलिए दिये गया है अगर कचड़ा उचवडा जा मो यहां पर आपका थ्रेड दीया Straw कहते है जो इसे हिए करके साफ कर सकते हैं फिर इसमें डाल दीते देखिए इसमें और एक खुबी है यह सिंग कोपलिंग में कभी भी बहुत सा सींग कोपलिंग में ऐसा होता है कि यहाँ पर आपका थ्रेड दी आ गोल से आपका कचड़ा एक जरह रुके गई नहीं, जो भी कचड़ा बर्तम धोएं, खाना उना कुछ भी हो, वो चला जाएगा बय करके, यह खूबी है इसमें, और इसमें कुछ ज्यादा नहीं है, आप यह कोपलिंग को आराम से आप लगा सकते हैं, अपने से भी ले करके लगा सकते हैं, दुकान में अगर खरीच करके, यह चीज है, यह चीज जो है, देख यह देख रहे हैं, यह वासर की तरह है, चूड़ी बना हुआ इदर, बस कुछ नहीं, इसमें सबसे पहला काम कीजिए, यह वासर जो है, इसको आप निकाल दीजिए, और निकालने के बा वासर, उसके उपर से यह जो वासर दिया हुआ है, देखिए, यह चूड़ी वाला वासर, इसको आप अच्छा से सेट की, यह टाइट हो गया, देखिए, यह टाइट हो रहा है, यह समझे, पूरा टाइट करना है, अच्छा से, देखिए, यह घूम रहा है, यह टाइट हो लगा दीजिए इस जगह लगा दीजिए और आपका किचन का लाइन में डाल दीजिए वेस्ट पैप को पानी वेस्ट पैप को डालने के बाद आपका यह लग गया है लगने के बाद कुछ नहीं यह जाली वाला टप है इसको आप आराम सिसमें डाल दीजिए डालने के बाद आगर आप कहीं जा रहे हैं, कहीं पाटिूटी में जा रहे हैं, चाStar घर बंद करके कहीं रूम, कहीं जा रहें खुमने केhando, आप आए आने के बाद मिटाना का ज्シभ अभी भर्तन रहेगा, गंदा रहेगा है, जु सुख गया है, इसको लगा देने के बाद मिटा पानी रू जाएदा बैणे के बाद आपका बर्तन फिर से साफ हो जाएगा बढ़ियोषा और आपने कशड़ा होगा इसमें निकले इसको आप जाल सकते हैं अपने टप में कशड़ा हो टोशुक में डाल सकते हैं एक इस आज क्या वीडियो नेश टाइम में दूसरी वीडियो हम बनाएंगे वो आपको अच्छी तरह से दिखाएंगे इस वीडियो को पूरी तरह से देखेंगे और सब्सक्राइब करने और घंटी के वो किलिक करने ना भूले बहुत बहुत धन्यवाद